Hey friends, welcome back to my channel और मैं हूँ Bharti. आज मैं आपको एक नया cactus दिखाऊंगी जो मेरे लिए नया है। वैसे मैंने इसको देखा हुआ है पहले, गार्डन में पहली बार लेके आ रही हूँ। तो राह चलते हमें ये cactus जो है दिख गया। पहले भी एक बार ये दिखा था, लेकिन उस दिन थोड़ा आगे निकल गए थे तो फिर छोड़ दिया। तो ये ऐसे ही रोड साइड पे किसी का घर है, तो जैसे यहाँ पे खुले गार्डन होते हैं तो छोटी सी झोपड़ी टाइप के घर होते हैं, तो बाहर इन्होंने लगाया हुआ है। तो इस cactus का नाम है ईस्टर्न प्रिकली cactus. तो ये काफ़ी खूबसूरत है और काफ़ी सारी कटिंग्स इसकी जो है लेके आई हूँ मैं, और रूट्स के साथ इसके जो प्लांट्स हैं वो भी लेके आई हूँ। तो ये काफ़ी दिन पहले के ला के रखे हुए हैं, लगभग इसको दो तीन दिन हो चुके हैं। तो आज मैंने सोचा कि इनको एक पॉट दे ही दे देते हैं, क्योंकि कांटे इसमें काफ़ी ज़्यादा हैं और ये हार्डी होते हैं। तो पहले मैंने सोचा था ऊपर टेरेस पे इनको लगा दूँगी, तो टाइम नहीं मिल पाया और मतलब आज मैंने सोचा कि चलो लगा ही देते हैं। और एक कंटेनर है ये मेरे पास, इसमें मैंने मिट्टी डाल ली है और इसमें जो छोटे छोटे इसके लीव्स हैं मैं वो ग्रो कर दूँगी। बाकी जो है वो वो ऊपर टॉप पे जो टेरेस है वहाँ बड़ी जो होगी मतलब पॉट उसमें लगा दूँगी, क्योंकि ये काफ़ी फैल जाते हैं और हार्डी होते हैं, कांटे इनके काफ़ी तेज़ हैं। तो इसीलिए मुझे ऐसे डायरेक्ट हाथों से मैं इनको ग्रो भी नहीं कर सकती। तो काफ़ी हार्डी होते हैं, अगर इनको हम ना भी लगाएंगे तो कटिंग इनकी जब इधर उधर गिर जाएगी तो अपने आप ही ये ग्रो हो जाएंगे। तो मैंने इन पे देखा था काफ़ी खूबसूरत जो फ्लावरिंग है, येलो कलर के फूल वो भी आए हुए थे, देखने में काफ़ी खूबसूरत लग रहे थे। तो अगर मैं इस प्लांट को वही समझ रही हूँ जो मुझे चाहिए था, अगर तो वो है तो काफ़ी अच्छा है। लेकिन अगर जैसे ये जंगली टाइप के cactus होते हैं, अगर वो है तो फिर तो काफ़ी ये वाइडली फैलता है और घरों में ऐसे प्लांट्स जो है नहीं लगाने चाहिए, क्योंकि इनके जो कांटे हैं काफ़ी तीखे होते हैं, तो इधर उधर लग भी सकते हैं। तो इसीलिए इस तरह के cactus को अवॉइड ही करना चाहिए। तो क्योंकि यहाँ पे हमारा पक्का कुछ है नहीं गार्डन, तो इसीलिए टेम्परेरी में जितनी प्लांट्स ज़्यादा कम मतलब फैलें वो ही मैं लगाती हूँ। तो अगर रेयर प्लांट है तो वो मैं लगा। आज की ये छोटी सी वीडियो थी, अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करना। फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।